Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टीन है, जिसमें कह रहा है कि बहुलीकरण समझाइए। आपका जो पॉलीमराइजेशन की रिएक्शन होती है उसको समझाना है, ठीक है। पॉलीमराइजेशन आखिर होता क्या है, तो इससे पहले हमने पढ़ा था पॉलीमराइजेशन, ठीक है। इससे पहले भी हम पढ़ चुके हैं कि जब छोटे छोटे अणु, क्या, जब छोटे छोटे अणु, छोटे छोटे अणु आपस में मिलकर क्या करते हैं, एक बड़े या बृहत अणु का निर्माण करते हैं, ठीक है, बृहत अणु का निर्माण करते हैं, ठीक है। तो ये पूरी रिएक्शन, ये पूरी रिएक्शन क्या कहलाती है आपकी, बहुलीकरण कहलाती है। क्या कहलाती है, बहुलीकरण। और जो आपका ये उत्पाद बनता है, ठीक है, बड़े अणुओं का जो एक उत्पाद बनता है, छोटे छोटे अणु मिलकर जब एक बड़ो बड़े अणु बनाते हैं तो उसको कहते हैं बहुलक। ये उत्पाद आपका क्या कहलाता है, बहुलक कहलाता है, ठीक है, पॉलीमर। और ये रिएक्शन पूरी क्या कहलाती है आपकी, पॉलीमराइजेशन या बहुलीकरण। या इसी को, इसको किस तरह से पूछ रहा है कि योगात्मक बहुलीकरण की क्रियाविधि समझाइए। योगात्मक, जब छोटे छोटे अणु आपस में जुड़ते हैं और जुड़ने को ही हम क्या कहते हैं, एडिशन या योगात्मक, ठीक है। वो जुड़ के ही एक बड़ा अणु बनाएंगे और वही क्या होगी आपकी योगात्मक बहुलीकरण की क्रिया होगी। दूसरा आपसे कह रहा है संघनन बहुलीकरण की क्रियाविधि लिखिए। तो इसमें केवल हम आज आज सेक्शन कंप्लीट करेंगे, ठीक है। इसके बारे में डिस्कस करेंगे कि आपका जो योगात्मक बहुलीकरण है उसकी क्रियाविधि किस तरह से होती है, केवल हम इसी के बारे बारे में डिस्कस करेंगे, ये अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए हम बात करते हैं योगात्मक बहुलीकरण आपका जो है किस तरह से होता है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि आपका ये जो बहुलीकरण है ये क्या होता है, ठीक है। आपका आंसर आ है, ठीक है, आ की हम बात कर रहे हैं। तो इसमें बहुलीकरण क्या होता है, छोटे छोटे अणु जब मिलकर क्या करते हैं कि छोटे छोटे अणुओं से मिलकर एक बृहत यानी कि बड़े अणु का निर्माण होता है, ठीक है, या बड़ा अणु बनता है। और इसी क्रिया को बहुलीकरण कहते हैं। जब छोटे छोटे अणु आपस में मिलकर एडिशन रिएक्शन करके क्या करते हैं, एक बहुत बड़े अणु का निर्माण करते हैं, तो यही क्या कहलाता है आपका, इसी को हम कहते हैं बहुलीकरण। क्या कहते हैं, बहुलीकरण। और जो आपका बड़ा अणु बनता है, मॉलिक्यूल बनता है, उसे हम कहते हैं पॉलीमर या बहुलक, ठीक है। क्या कहते हैं उसको, पॉलीमर। तथा उत्पाद को बहुलक कहते हैं। उत्पाद को क्या कहते हैं हम, बहुलक या पॉलीमर कहते हैं। जो छोटे छोटे अणु पॉलीमर बनाते हैं एक एकल एक एकलक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, छोटे छोटे अणु मिलने से पहले, ठीक है। मान लो ए बी ए बी, ये जब मिलेंगे तब क्या बनाएंगे, क्या बना लेंगे, ये टू ए बी, क्या बना लेंगे, टू ए बी, या बना सकते हैं ए बी ए बी, तो ये बड़ा अणु बन गया। तो ये मिलने से पहले जब ये अलग अलग होते हैं, ठीक है, मिलने से पहले ये क्या कहलाते हैं, एक लक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, एक लक कहलाते हैं या मोनोमर कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं आपके, मोनोमर कहलाते हैं, ठीक है। अब कह रहा है कि बहुलक की इकाई एकलक होती है, ठीक है, जो एक दूसरे से सहसंयोजक बंध द्वारा जुड़ी रहती है। बहुलक की इकाई कैसी होती है? एकलक, मतलब वो जिससे मिलकर बना होता है, तो उसको हम कहते हैं यूनिट, यानी कि एकलक होती है जो एक दूसरे से आपस में मिलकर बने जुड़े रहते हैं, ठीक है। बंध कौन सा होता है इनके बीच में? सह संयोजक बंध से ये आपस में जुड़े रहते हैं, ठीक है। यदि मोनोमर में एक ही समूह प्रेजेंट होता है तो वह पॉलीमर होकर पॉलीमर नहीं बना सकता। अगर आपका जो मोनोमर है या एकलक है उसमें केवल एक ही प्रकार का, एक ही प्रकार का आपका ग्रुप प्रेजेंट है, ठीक है, क्या है, एक ही प्रकार का अगर आपका समूह प्रेजेंट है तो वो क्या है, कह रहा है कि पॉलीमर होकर भी ये क्या कर सकता है, पॉलीमर नहीं बना सकता है, ठीक है। पॉलीमर होकर भी वो पॉलीमर तो है, ठीक है, एकलक तो है, लेकिन ये पॉलीमराइजेशन रिएक्शन कंप्लीट नहीं कर सकता, ठीक है, अपना पॉलीमर नहीं बना सकता। कह रहा पॉलीमर बनाने के लिए मोनोमर कम से कम दो ग्रुप का होना आवश्यक है। क्या है, पॉलीमर बनाने के लिए मोनोमर में कम से कम दो ग्रुप तो प्रेजेंट होने चाहिए, ठीक है, दो ग्रुप इसमें प्रेजेंट होने चाहिए। कह रहा है पॉलीमर को दो विधियों द्वारा बनाया जा सकता है। आप देखेंगे इसमें दो ग्रुप कौन कौन से हैं, ठीक है, दो ग्रुप, ठीक, इसमें आपको दिखाए जाएंगे दो ग्रुप कौन कौन से, उन पे हम बात करेंगे। तो पॉलीमर को कह रहा है दो विधियों द्वारा बनाया जा सकता है, वो कौन कौन सी विधियां हैं? ये आपका क्या है, योगात्मक बहुलीकरण, जिसे कहते हैं एडिशन पॉलीमराइजेशन, और बी आपका क्या है, संघनन पॉलीमर, ठीक है, क्या है आपका संघनन पॉलीमर। तो इसमें हम केवल किसकी बात करेंगे, केवल योगात्मक बहुलीकरण पढ़ेंगे, ठीक है, क्या पढ़ेंगे, योगात्मक बहुलीकरण पढ़ेंगे, ठीक। और जो आपका बाद दे रखा है संघनन वाला, ये अगले वीडियो में हम बात करेंगे, वरना वीडियो आपका जो है लंबा हो जाएगा, ठीक। तो चलिए बात करते हैं कि एडिशन पॉलीमराइजेशन क्या होता है। एडिशन मीन्स क्या होता है आपका जुड़ना, एडिशन मीन्स क्या होता है, जोड़ना, ठीक है। जो एक दूसरे को छोटे छोटे अणु जब एक दूसरे को आपस में जोड़े रहते हैं, ठीक है, सहसंयोजक बंध द्वारा, तो वो क्या करते हैं, मिलकर एक बड़ा अणु बना लेते हैं, और यही क्रिया आपकी क्या कहलाती है, एडिशनल पॉलीमराइजेशन, एडिशन पॉलीमराइजेशन, ठीक है, यानी कि योगात्मक बहुलीकरण कहलाती है। और उनमें क्या हो रहा है, जुड़ भी रहे हैं आपस में, तो ये क्या हो जाएगा आपका योगात्मक, ठीक है, और एक पॉलीमर का भी निर्माण कर रहे हैं, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, योगात्मक पॉलीमराइजेशन हो जाएगा, ठीक है। कह रहा है वह प्रोसेस, ठीक है, वह प्रक्रिया जिसमें बहुत से मोनोमर, बहुत से मोनोमर यानी कि एक लख छोटे छोटे अणु आपस में एक दूसरे से बिना किसी परमाणु या समूह को खोए हुए जुड़ जाते हैं, आपस में एक दूसरे से क्या हो जाते हैं, लिंक हो जाते हैं। बट ध्यान रखना है कि इनमें से किसी परमाणु या कोई समूह, ठीक है, किसी परमाणु या एटम और ग्रुप।
एटम और ग्रुप्स का कोई कोई लॉस नहीं होता है, ठीक है। इनमें से ना कोई आपका एटम कम होगा और ना ही कोई आपका ग्रुप कम होगा, ठीक है। और फिर भी एक दूसरे से क्या हो जाएंगे, ये जुड़ जाते हैं, तो एडिशन पॉलीमर पॉलीमराइजेशन कहते हैं। तो यही क्या कहलाएगा आपका, एडिशन पॉलीमराइजेशन कहलाएगा, या कहते हैं योगात्मक बहुलीकरण, ठीक है। क्या कहते हैं इसको, योगात्मक पॉलीमर, ठीक है। कह रहा है पॉलीमर या मोनोमर अणु का सूत्र ज्यों का त्यों रहता है, जो आपका चाहे पॉलीमर हो, ठीक है, या आपका क्या हो मोनोमर, चाहे बहुलक हो चाहे आपका एकलक हो, इनका जो अणुसूत्र है वो कैसा रहेगा आपका, सेम ज्यों का त्यों, ठीक है। जैसा अभिक्रिया होने से पहले शुरू हुआ था ठीक वैसा ही आपका बाद में रहेगा। बात करें पॉलीविनाइल क्लोराइड की, ठीक है, पीवीसी का बनना, तो पीवीसी का बनना भी एक क्या है आपका एडिशनल पॉलीमराइजेशन है। क्या है, एडिशनल पॉलीमराइजेशन ही है, ठीक है। तो इसमें देखते हैं पीवीसी आपका किस तरह से बनता है, कौन सी रिएक्शन होती है यहाँ पर। यहाँ पर अगर हम बात करें, ये क्या है आपका विनाइल क्लोराइड, क्या है विनाइल, और ये हो जाएगा आपका क्लोराइड, ये आपका विनाइल ग्रुप है, इससे लगा हुआ आपका सीएल, इसलिए क्या हो गया विनाइल क्लोराइड, ठीक है। अब क्या करना है, इसका आपस में इनका एडिशन होता रहेगा, ठीक है। एन विनाइल है, एन विनाइल है, <clears throat> इसके बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होंगे जो कि आपस में सहसंयोजक बंध द्वारा क्या हो जाएंगे, लिंक हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे एक दूसरे से, और बहुत लंबी एक श्रृंखला का फॉर्मेशन कर लेंगे, ठीक है। तो वो जो लंबी श्रृंखला बनेगी उसी को हम क्या कहेंगे, पॉलीमर, ठीक है। क्या कहेंगे, पॉलीमर। और वो क्या कहलाएगा आपका पीवीसी, क्या कहलाएगा, पॉलीविनाइल क्लोराइड। यानी कि इसमें जो विनाइल के विनाइल होंगे, ठीक है, क्या होगा, विनाइल होगा, वो कैसे होंगे, पॉली होंगे। पॉली मीन्स क्या होता है, बहुत ज्यादा, ठीक है, पॉली बहुत, ठीक है, पॉली मीन्स होता है बहुत। तो विनाइल के ग्रुप कैसे होंगे, बहुत ज्यादा होंगे, ठीक है, और क्लोरीन भी उसमें साथ साथ होगा आपका। तो ये हो जाएगा पॉली, बहुत सारे विनाइल और क्लोराइड, क्लोराइड। तो विनाइल और क्लोराइड के जो एटम और ग्रुप हैं वो बहुत सारे आपस में लिंक्ड हो जाएंगे एक दूसरे से, तो बन क्या जाएगा आपका पॉलीविनाइल क्लोराइड का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है, कुछ इस तरह से। ये था कि आपका सी एच टू और आपका double bond C H single bond क्या था, सी एल, ठीक है, यही था। अब इसका दूसरा और मॉलिक्यूल ले लो, इसके सामने C H two double bond C H single bond क्या था आपका, सी एल। अगर हम इसकी बात करें, ये जो बॉन्ड है, ये बॉन्ड जब टूटेगा, पुराने बॉन्ड टूटेंगे जब ही नए बॉन्ड बनेंगे, ठीक है। जब पुराने बॉन्ड टूटेंगे तो नए बॉन्ड बनेंगे, और ये दोनों क्या होंगी प्रोसेस साथ साथ होंगी। इसका ये बॉन्ड इधर टूट गया, ठीक है, और इसका भी बॉन्ड क्या हो गया, कुछ इधर टूट गया। अब यहाँ पर मान लो कैसा आ गया आपका प्लस का चार्ज, इस पे कैसा आ जाएगा माइनस का, इस पे कैसा आ जाएगा आपका प्लस का, इस पे कैसा आ जाएगा आपका माइनस का, ठीक है। तो ये जो माइनस वाला स्पीसीज है ये कहाँ जुड़ जाएगी, आगे इससे जुड़ जाएगा, ठीक है। जब इससे जुड़ जाएगा तो इस पे क्या लग जाएगा, सी एच, और इसी से सी एल लग गया आपका, और इधर क्या हो गया आपका सी एच टू, क्या हो गया सी एच टू, इस पे कैसा आ गया प्लस का, अगली स्पीसीज आएगी वो इससे जुड़ जाएगी। तो इस तरह से आपकी ये श्रृंखला जो है चलती रहती है आगे तक, और इसके एन मॉलिक्यूल बना लेती है, और ये क्या कहलाता है आपका एक पॉलीमर बन जाता है, जिसे हम पीवीसी के नाम से जानते हैं।
क्रियाविधि, अब हम जानते हैं इसकी मैकेनिज्म, ये जो बना है इसकी मैकेनिज्म इसी तरह से किस तरह से इसकी मैकेनिज्म इसमें होती है, ठीक है। क्रियाविधि, ठीक है, एडिशन पॉलीमराइजेशन दो प्रकार से होता है आपका। नंबर एक क्या होगा, free radical addition polymerization. Free radicals क्या होता है, जब कोई किसी बॉन्ड का होमोलिटिक फ्यूजन होता है, ठीक है। होमोलिटिक मतलब कि जैसे ये कोई आपका बॉन्ड है, ठीक है, क्या है, ए और बी के बीच में आपका कोई ये बॉन्ड है, ठीक है। इसका क्या करना है हमें, होमोलिटिक, क्या होमोलिटिक, होमोलिटिक फ्यूजन करना है। होमोलिटिक जब इसमें फ्यूजन होगा तो क्या होगा, ये जो बॉन्ड है ये दोनों एटम्स पे बराबर बराबर, अ, इलेक्ट्रॉन को शेयर कर देगा, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन इस पे आ जाएगा और एक इलेक्ट्रॉन इस पे आ जाएगा। ये जो बॉन्ड है ये कितने इलेक्ट्रॉनों से मिलके बना है, दो इलेक्ट्रॉनों से मिलके बना है, ठीक है, कितने से, दो से। तो एक इलेक्ट्रॉन आपका किस पे आ जाएगा, ए पे, और दूसरा इलेक्ट्रॉन कहाँ आ जाएगा आपका, बी पे, ठीक है। तो ये जो एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है उसी को हम कहते हैं फ्री रेडिकल। क्या कहते हैं, फ्री रेडिकल के नाम से उसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होगा अभी, फ्री रेडिकल एडिशन पॉलीमराइजेशन, पहले आपके फ्री रेडिकल बनेंगे उसके बाद में एडिशन होगा, ठीक है। अब जो फ्री रेडिकल होंगे तो फ्री रेडिकल, फ्री रेडिकल से ही जुड़ेगा, ठीक है। एक एक इलेक्ट्रॉन की कमी होगी तो एक फ्री रेडिकल पे एक इलेक्ट्रॉन, अगले फ्री रेडिकल पे एक इलेक्ट्रॉन, ये दोनों इलेक्ट्रॉन मिलके क्या करेंगे, बॉन्ड बना लेंगे, ठीक है। इस तरह से इनमें आपस में एक चेन बनती जाएगी। तो ये जो ये प्रक्रिया है ये तीन पदों में पूरी होती है, ठीक है। फ्री रेडिकल वाला ये जो प्रक्रिया है ये तीन पदों में पूरी होती है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो कह रहा है शुरुआत करना, क्या कह रहा है, शुरुआत करना, या इसको हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं इनिशिएशन पॉइंट। क्या कहते हैं, इनिशिएशन, यानी कि अभी हमें क्या करना है, पहले पॉइंट में इनिशिएशन करना है या अभिक्रिया की शुरुआत करना है, ठीक है। तो कह रहा है इस पद में एक पदार्थ विघटित होकर फ्री रेडिकल बनाता है। क्या बनाएगा, कोई पदार्थ होगा इनिशिएशन में, कोई पदार्थ होगा वो विघटित हो जाएगा, ठीक है, उस, टूट जाएगा और क्या बनाएगा, फ्री रेडिकल बनाएगा या मुक्त मूलक बनाएगा। Benzoyl peroxide phenyl free radical बनाता है। बेंजोइल पेरोक्साइड क्या करता है आपका, फिनाइल फ्री रेडिकल बनाता है। अगर हम बेंजोइल पेरोक्साइड की बात करें तो फार्मूला क्या आ जाएगा, C six H five C O का होल ट्वाइज और ओ, ठीक है। ये क्या हो गया आपका फिनाइल बेंजोइड, ठीक ना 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 ये नहीं, ये हो जाएगा आपका C six H five C और ब्रैकेट में आपका ओ, ठीक है, और ब्रैकेट में ऑक्सीजन, ठीक, का होल ट्वाइज। ये हो जाएगा आपका बिनाइल, ओ sorry benzyl Z O I benzyl peroxide, बेंजोइल परऑक्साइड। ये जो बॉन्ड बना हुआ है इस बॉन्ड को कहते हैं परऑक्साइड बॉन्ड, ठीक है, क्या कहते हैं, परऑक्साइड बॉन्ड कहते हैं। तो ये क्या हो जाएगा आपका, बेंजोइल परऑक्साइड हो जाएगा इतना, ठीक है, ये वाला, ठीक, क्या हो गया, ये आपका है बेंजोइल परऑक्साइड, ठीक है। सूत्र क्या होगा इसका, सी सिक्स एच फाइव और सी और ब्रैकेट में डबल बॉन्ड ओ और फिर ओ ब्रैकेट में, और इसका क्या हो जाएगा, होल ट्वाइज हो जाएगा। तो दो ऑक्सीजन ये, दो ऑक्सीजन ये, आपके चार ऑक्सीजन हो जाएंगे, एक दो तीन चार। अब बन गया आपका बेंजोइल परऑक्साइड, ठीक है। अब बेंजोइल परऑक्साइड क्या करता है भाई, बेंजोइल परऑक्साइड क्या बनाएगा आपका, फ्री रेडिकल बनाएगा, वो भी कौन से, फिनाइल, ठीक है, फिनाइल फ्री रेडिकल बनाएगा। किस तरह से बनाएगा, ये जो बेंजोइल परऑक्साइड, इसमें जो परऑक्साइड बॉन्ड है, ठीक है, कैसा है, परऑक्साइड बॉन्ड है, इसका भी क्या होगा, इसका भी आपका होमोलिटिक क्लीवेज होगा। क्या होगा, होमोलिटिक क्लीवेज होगा। तो होमोलिटिक क्लीवेज से क्या होगा, इसका एक एक इलेक्ट्रॉन इस ऑक्सीजन पे चला जाएगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन आपका इस वाले ऑक्सीजन पे चला जाएगा, ठीक है। ये क्या हो गया इसका होमोलिटिक क्लीवेज या होमोलिटिक फ्यूजन। तो इसमें क्या होगा, होमोलिटिक फ्यूजन में इलेक्ट्रॉनों का वितरण जो है वो समान हो जाता है, ठीक है, आधे इलेक्ट्रॉन दूसरी स्पीसीज पे, आधे इलेक्ट्रॉन दूसरी स्पीसीज पे, इसी को कहते हैं होमोलिटिक फ्यूजन या होमोलिटिक क्लीवेज। अब यहाँ से क्या बन जाएगा आपका, यहाँ से कुछ इस तरह से बन जाएगा C six H five C double O single bond O, इस पे एक चार्ज आ जाएगा, ठीक है, एक फ्री इलेक्ट्रॉन, एक फ्री इलेक्ट्रॉन आपका इस पे आ जाएगा, और दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा भी कुछ इस तरह से बना लेगा, डबल बॉन्ड ओ और सिंगल बॉन्ड ओ, एक फ्री रेडिकल इस पे आ जाएगा और सी सिक्स एच फाइव। ये आपके दो क्या बन गए, ये आपके बन गए phenyl free red, phenyl free radical, benzoyl free radical. क्या है अभी आए आपके, बेंजोइल फ्री रेडिकल है। जब यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाएगा, क्या निकल जाएगा, माइनस सी ओ टू। क्या सी ओ टू जब यहाँ से बाहर निकल जाएगा तो आपका क्या बन जाएगा, फिनाइल फ्री रेडिकल। अब यहाँ से जो सी ओ टू है वो किस तरह से निकलेगा, इसके बीच में जो बॉन्ड बना हुआ है, ठीक है, यहाँ पर जो आपका बॉन्ड दिखाई दे रहा है, इस बॉन्ड का भी होमोलिटिक क्लीवेज होगा, यानी कि एक इलेक्ट्रॉन इस पे चला जाएगा कार्बन पे और एक इलेक्ट्रॉन सी सिक्स एच फाइव वाले कार्बन पे आ जाएगा, ठीक है। तो इस बार इस पे क्या आ जाएगा एक इलेक्ट्रॉन, इसी तरह से इस वाले बॉन्ड का भी विदलन होगा, टूट जाएगा, तो एक इलेक्ट्रॉन इस कार्बन पे आ जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन इस वाले कार्बन पे आ जाएगा, ठीक है। यानी कि ये जो है यहाँ एक फ्री रेडिकल, अब ये वाला बॉन्ड टूटेगा, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाएगा आपका, एक इलेक्ट्रॉन इस वाले कार्बन पे आ जाएगा, ठीक है। और इसी तरह से ये वाला बॉन्ड टूटेगा तो एक इलेक्ट्रॉन आपका इस कार्बन पे आ जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन आपका इस कार्बन पे आ जाएगा, ठीक है। अब ये बॉन्ड टूट गया, अब क्या बच गया, ये आपका जो सी ओ टू है, ठीक है, ये ये बॉन्ड तो पहले ही टूट चुका था, अब ये जो आपका सी ओ टू बन गया ये बाहर निकल जाएगा और दूसरा आपका एक सी ओ टू यहाँ पे बन गया, ठीक है।
एक सी ओ टू यहाँ पे बन गया। एक फ्री इलेक्ट्रॉन आपका ये था, दूसरा फ्री इलेक्ट्रॉन ये था, तो कार्बन, कार्बन ऑक्सीजन के बीच में क्या बन जाएगा, डबल बॉन्ड बन जाएगा। ठीक इसी तरह से एक फ्री इलेक्ट्रॉन ये है और एक फ्री इलेक्ट्रॉन आपका ऑक्सीजन पे था, जो कि ये बार पेरोक्साइड बॉन्ड टूटने से बना था, तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, एक डबल बॉन्ड बन जाएगा। तो क्या बन जाएगा, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन। बचा हुआ क्या रह गया आपका सी सिक्स एच फाइव, ठीक है, सी सिक्स एच फाइव, और इस पर क्या रह गया, एक आपका फ्री रेडिकल बन गया। इसके कितने मॉलिक्यूल हैं आपके पास, दो मॉलिक्यूल हैं, ठीक है, सी सिक्स एच फाइव, जिसे क्या कहते हैं फिनाइल फ्री रेडिकल के आपके पास कितने मॉलिक्यूल हैं, दो मॉलिक्यूल हैं, ठीक है, ये लिखा हुआ फिनाइल फ्री रेडिकल प्लस आपके दो कार्बन डाइऑक्साइड जो है बाहर यहाँ से हो गए, कुछ ये वाले, ठीक है, इस पे चार्ज आ गया आपका एक एक, जिसे हम कहते हैं फ्री रेडिकल। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, इसके बाद अभी क्या बना आपका फिनाइल फ्री रेडिकल बना है, ठीक है, क्या बना है, फिनाइल फ्री रेडिकल। कह रहा है जब यह फिनाइल फ्री रेडिकल किसी मोनोमर से जुड़ता है, किससे जुड़ेगा, अगली जो स्पीसीज होगी आपकी मोनोमर या एकलक, उससे जुड़ेगा तो एक नया फ्री रेडिकल बनाता है, ठीक है, ये याद रखना है। जब फ्री रेडिकल किसी अगली स्पीसीज से जुड़ेगा या नए मोनोमर से जुड़ेगा तो क्या बनाएगा, तो वहां पर भी एक नए फ्री रेडिकल का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। फ्री रेडिकल क्या करेगा, एक फ्री रेडिकल को ही जन्म देगा, तभी जाके वो किसी दूसरी स्पीसीज से जुड़ेगा। अच्छा, तो ये लिखा हुआ है जब मोनोमर से जुड़ता है तो एक नया फ्री रेडिकल क्या कर देता है, बना देता है, तो याद रखना है, ठीक है। तो ये था हमारे पास क्या था, बेंजाइल फिनाइल फ्री रेडिकल, ठीक है, बेंजाइल फिनाइल फ्री रेडिकल, ये आपका क्या है, एक नया मोनोमर है, ठीक है, क्या है, नया मोनोमर, इसको लिख लो फिनाइल, और ये आपका हो गया रेडिकल, ठीक है, फिनाइल फ्री रेडिकल, ये आपका क्या है, कोई मोनोमर है, ठीक है, C H two double bond C H two कर लो यहाँ पर, ठीक है, सी एच टू कर लो, अच्छा समझ में आएगा, ठीक है। ये यहाँ पर कोई एक्स की जगह आपका कोई हैलोजन है, क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, आपका आयोडीन कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पर हमने क्या लिख लिया, सी एच टू कर लिया, ठीक है, जो कि आपको इससे अच्छा समझ में आएगा। अब देखो क्या होगा, अब जब ये इससे जुड़ेगा, मोनोमर से जुड़ेगा, तो भाई मोनोमर पे क्या हो जाएगा, एक फ्री रेडिकल बन जाएगा। इस तरह से इसका भी जो है होमोलिटिक फ्यूजन होगा, एक एक आपका इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाएगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन आपका यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्या बन गए, फ्री रेडिकल बन गए। अब ये जो फ्री रेडिकल एक था, ये वाला इससे अटैच कर, इससे लिंक कर जाएगा, ठीक है, और क्या बन जाएगा, यहाँ पर एक एक इलेक्ट्रॉन मिलके इनके बीच में क्या हो जाएगा, बॉन्ड बन जाएगा। क्या बन जाएगा, बॉन्ड बन जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो आपका सी एच टू है, इस पर आपका एक फ्री रेडिकल जनरेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये था आपका सी सिक्स एच फाइव और ये सी एच टू, इसके बीच में क्या बन गया, बॉन्ड बन गया, जो कि फ्री रेडिकल से बना हुआ है। और ये आपका क्या है, सी एच टू, क्या है, एक्स नहीं सी एच टू लिख लो यहाँ पर, और इस पर क्या रहेगा आपका, एक फ्री रेडिकल रहेगा। क्या रहेगा, फ्री रेडिकल। तो हम कह सकते हैं यहाँ पर न्यू फ्री रेडिकल का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है, क्या हो गया, न्यू फ्री रेडिकल का यहाँ पर फॉर्मेशन हो गया, ठीक है। तो ये आपकी पहली स्टेप हो गई, ठीक है, पहली स्टेप जिसमें क्या था, हमने शुरुआत किया था, क्या किया था, शुरुआत किया था, या इसे क्या कहते हैं, इनिशिएशन स्टेप कहते हैं। क्या कहते हैं, इनिशिएशन स्टेप या शुरुआती पद कहते हैं। दूसरा आपका क्या है, आगे बढ़ना, प्रोपोगेशन। क्या है, प्रोपेगेशन, यानी कि आगे बढ़ना। अब तक क्या, अब तक क्या हुआ, अभी हमने केवल क्या करा है, फ्री रेडिकल बनाया है, ठीक है। क्या करा है, फ्री रेडिकल या अभिक्रिया की शुरुआत हुई है। अब क्या करना है, उसको आगे बढ़ा के ले जाना है, ठीक है। क्या करना है, अब उसको आगे बढ़ा के ले जाना है। कह रहा है इनिशिएशन में उत्पन्न फ्री रेडिकल दूसरे मोनोमर से जुड़कर एक नया फ्री रेडिकल बनाते हैं, ठीक है। अब जो हमने पहले पढ़ा था इनिशिएशन या, या शुरुआती अवस्था, उसमें जो आपका नया फ्री रेडिकल बना है, ठीक है, क्या बना हुआ है, नया फ्री रेडिकल बना है। ये दोबारा से क्या करेगा, दूसरे मोनोमर के साथ में रिएक्ट करके फिर क्या बनाएगा, एक और नया रेडिकल बना देगा, ठीक है। भाई रेडिकल जब किसी से जुड़ेगा तो अगली स्पीसीज पे भी रेडिकल बन जाएगा, ठीक है, इतना ध्यान रखना। तो क्या करेगा, एक और नया रेडिकल बना देगा। ये नया फ्री रेडिकल तीसरे मोनोमर से जुड़कर अब क्या करेगा, ये और अगले मोनोमर से जुड़ेगा और क्या करेगा, एक और नया रेडिकल बना देगा, ठीक है। मतलब कि फ्री रेडिकल जितने भी मोनोमर से जुड़ेगा एक और नया फ्री रेडिकल का फॉर्मेशन करता चला जाएगा, ठीक है। फ्री रेडिकल मतलब उस पर एक इलेक्ट्रॉन है, तो बॉन्ड बनाने के लिए उसको एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो वो क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा और एक इलेक्ट्रॉन दूसरे पे रहने देगा, मतलब वहां भी फ्री इलेक्ट्रॉन आपका एक रह गया, ठीक है। तो वो क्या हो जाएगा, आपका एक फ्री रेडिकल हो जाएगा। इसी तरह से वो चाहे तीसरे से जुड़े चाहे चौथे से जुड़े मोनोमर से, ठीक है, क्या करेगा, एक नया फ्री रेडिकल का फॉर्मेशन वहां पे कर देगा, ठीक है। कह रहा है इसी प्रकार एडिशन रिएक्शन तब तक होती रहती है, कब तक, जब तक कि सभी मोनोमर के अणु संयुक्त ना हो जाएं। जितने मोनोमर हमने लिए हैं या जितने मोनोमर्स आपके अपक्रिया में प्रयुक्त हो रहे हैं, वो जितने वो सभी मोनोमर यानी कि सभी आपके एकलक जब तक कि पूरी तरह से कंप्लीट जुड़ ना जाएंगे, जब तक ये रिएक्शन होती रहेगी, ठीक है, फ्री रेडिकल बनते रहेंगे। चलिए इसके बाद हम देखते हैं कि हमारा जो पहली स्टेप में फ्री रेडिकल बना था या शुरुआती पॉइंट, शुरुआती स्टेप में हमारा जो फ्री रेडिकल बना था, अब वो क्या करेगा, ठीक है। तो ये था हमारा, ये यहाँ पर क्या था, सी एच टू था और इस पे क्या था आपका एक फ्री रेडिकल था, क्या था, फ्री रेडिकल। अब ये एक नए एथीन के मॉलिक्यूल से क्या करेगा, दोबारा रिएक्ट करेगा। क्या है ये, एथीन का मॉलिक्यूल है और ये क्या आपका सी एच टू है, ठीक है। क्या है, जहाँ एक्स लगा हुआ है वहां आप सी एच टू के पॉइंट से देखो तो आपको अच्छा समझ में आएगा, ठीक है। एक्स भी लिखा है, कोई दिक्कत नहीं है। इसका भी क्या होगा, ये डबल बॉन्ड है, इसका भी क्या होगा आपका होमोलिटिक फ्यूजन होगा, तो इस पर भी एक आपका इलेक्ट्रॉन आ जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन आपका यहाँ आ जाएगा, ठीक है। ये क्या बन गए, फ्री रेडिकल बन गए। अब इसका जो फ्री रेडिकल है वो इस वाले से रिएक्ट कर जाएगा और बॉन्ड बना लेगा, ठीक है। क्या कर जाएगा, रिएक्ट कर जाएगा और क्या बना लेगा, आपका बॉन्ड बना लेगा, और इस पे आपका एक नया फ्री रेडिकल फिर से जनरेट हो जाएगा। तो इतना जितना यहाँ तक है वो आपका कहाँ हो गया, सी सिक्स एच फाइव और क्या लगा हुआ है, सी एच टू और अगले सी एच टू, ठीक है, यहाँ पर भी क्या हमने पढ़ा था, सी एच टू पढ़ा था, ठीक है, ये एक्स मतलब है, ठीक है, ये थर्ड वाले कार्बन पे क्या है भाई, ये तो आपका पहला स्टेप, दूसरा क्या है सी एच टू फिर सी एच, तो ये आपका सी एच टू हो गया, फिर सी एच, इससे क्या लगा हुआ था आप एक्स, तो हमने एक्स हटा के क्या लगा दिया एच, तो क्या हो गया सी एच टू एच हो गया। अब दोबारा से आपका जुड़ेगा सी एच टू, दोबारा से सी एच टू, और ये आपका रह गया सी एच टू, क्या रह गया ये, ये आपका सी एच टू, और इस पर क्या आ गया एक फ्री रेडिकल बन गया, क्या बन गया आपका एक फ्री रेडिकल। अब क्या करना है, एक और एथिन का मॉलिक्यूल ले लो आप, एक और आपका क्या है ये, एक और आपका एथिन का मॉलिक्यूल है, जैसे C H two C H two लिखा है, ठीक है, क्या लिखा हुआ है C H two double bond C H two. अब इसका भी क्या होगा आपका होमोलिटिक क्लीवेज होगा इस बॉन्ड का, तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आ जाएगा और एक इलेक्ट्रॉन आपका यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, यानी कि क्या हो जाएगा फ्री रेडिकल बन जाएगा। अब क्या होगा, इस पर जो फ्री रेडिकल था, ठीक है, इस वाले कार्बन पे जो आपका फ्री रेडिकल था, ठीक है, सबसे लास्ट में, अब ये वाला फ्री रेडिकल इस वाले फ्री रेडिकल के साथ में कंबाइन कर गया, ठीक है, क्या कर गया, उस वाले, उस वाले फ्री, इस वाले फ्री रेडिकल के साथ में कंबाइन कर गया, ठीक है, और क्या बन जाएगा आपका C six H five C H two और सी एच टू, ठीक है, C six H C six H five C H two, अगला क्या है आपका सी एच टू, अब क्या आपका आ गया फिर से सी एच टू आ गया, और फिर क्या आ गया आपका सी एच, ठीक है, क्या है ये वाला आपका सी एच है, एक्स हटा के क्या लगा दें यहाँ पर सी एच टू, और ये आपका ये आ गया आपका सी एच टू, और ये आपका आ गया सी एच टू, ठीक है, तो ये क्या बन गया आपका, दोबारा से यहाँ पर देखो एक फिर से आपको एक नया जो है यहाँ पर एक आपका फिर से फ्री रेडिकल बन गया, ठीक है, फिर से फ्री रेडिकल बन गया। जब तक बनते रहेंगे जब तक कि जितने आपके मोनोमर हैं या एकलक हैं वो आपस में पूरी तरह से लिंक ना हो जाए, रिएक्शन कर ना लें, तब तक ये फ्री रेडिकल बनते रहेंगे, ठीक है। तो सेकंड स्टेप में क्या हो गया आपका, सेकंड स्टेप क्या थी आपकी, प्रोपोगेशन रिएक्शन या आगे बढ़ाना, ठीक है, क्या था, प्रोपोगेशन रिएक्शन या आगे बढ़ाना, ठीक। थर्ड स्टेप क्या कह रहा है, समापन, क्या है यहाँ पर, समापन होगा अब आपका, ठीक है, क्या होगा, समापन। तो समापन में क्या होगा, ये जो रिएक्शन दे रखी है, ठीक है, इसको मैं मिटा रहा हूँ, ये आपके समझ में नहीं आएंगे, ठीक, एक मिनट, मेरे समापन अभी देखो किस तरह से होगा इसका, ये रिएक्शन दे रखी है, ये आपको समझ नहीं आएगी। समापन में होगा कि आपके जो भी फ्री रेडिकल बनेंगे, क्या बनेंगे, जो भी आपके फ्री रेडिकल होंगे वो आपस में क्या कर जाएंगे, कंबाइन कर जाएंगे, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना। फ्री रेडिकल क्या होंगे, आपस में आपके कंबाइन कर जाएंगे, ठीक है, केवल इतना ही आपको ध्यान रखना है। और क्या कर लेंगे, एक, एक आपका बहुलक का फॉर्मेशन कर लेंगे, ठीक, ठीक है। ओ नो, क्या हो गया अभी।
तो ये आपका आ गया, ठीक है। अब समापन में क्या होगा, थर्ड स्टेप है आपकी टर्मिनेशन, या अब जो रिएक्शन हुई है अब इसको क्या करना है, कंप्लीट करना है, समापन करना है या इसको बंद करना है, ठीक है। तो कह रहा है एडिशन, एडिशन पॉलीमराइजेशन में प्रोपेगेशन, ठीक है, तब तक होता रहता है जब तक कि मोनोमर पूरी तरह से कंज्यूम ना हो जाए। कब तक होता रहता है, ये जो आपका टर्मिनेशन है वो कह रहा है एडिशन पॉलीमराइजेशन में प्रोपोगेशन, यानी कि जो द्वितीय स्टेप थी हमारी आगे बढ़ने वाली, वो स्टेप तब तक चलती रहती जब तक कि पॉलीमराइजेशन में, ठीक है, किसमें, पॉलीमराइजेशन में प्रयुक्त होने वाले सभी मोनोमर पूरी तरह से खर्च ना हो जाए, ठीक है। जब तक मोनोमर खर्च नहीं होंगे तब तक ये रिएक्शन आपकी सेकंड वाली चलती रहेगी, ठीक है, और फ्री रेडिकल बनता रहेगा, या फ्री रेडिकल नए फ्री रेडिकल से क्रिया नहीं कर लेता, या क्या होगा, जो आपका फ्री रेडिकल बना है फर्स्ट स्टेप में वो अगले नए फ्री रेडिकल से क्रिया नहीं कर लेता, तब तक ये रिएक्शन आपकी चलती रहेगी। कह रहा है कभी कभी विलायक भी फ्री रेडिकल से क्रिया कर, विलायक भी फ्री रेडिकल से क्रिया करके चैन को टर्मिनेट या समाप्त कर देते हैं। क्या होता है, कभी कभी आपके विलायक भी क्या करते हैं, क्रिया कर लेते हैं, किससे, जो आपका टर्मिनेट है यानी कि थर्ड स्टेप है, ठीक है। तो क्या करते हैं, ये चैन को टर्मिनेट कर देते हैं और चैन आपकी कैसी हो जाती है, कंप्लीट हो जाती है रिएक्शन, ठीक है, और आपका जो फॉर्मेशन होता है प्रोडक्ट का वो पूरी तरह से हो जाता है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें जो आपका समापन होता है वो आपका दो तरह से होता है, ठीक है। ये आपका क्या होता है, ए में आपका क्या होगा, ठीक है, by combination of two free radical, ठीक है। कब, जब हम दो फ्री रेडिकल को आपस में क्या कर दें, संयोजित कर दें या उनको जोड़ दें, ठीक है। तो फ्री रेडिकल अभी हमें ऊपर जो मिला हुआ है इसको हम ज्यों का त्यों लिख देते हैं, ठीक है। तो क्या था हमारा सी सिक्स एच फाइव, अब इससे कितने सी एच टू लगे हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो इनको क्या कर दो आप ब्रैकेट में बंद कर दो, सी सिक्स एच फाइव और सी एच टू का होल ट्वाइस। अब बचा क्या, सबसे लास्ट वाला क्या बच गया आपका, सी एच टू और single bond C H two, इस पे क्या रह गया आपका एक फ्री रेडिकल रह गया, ठीक है। C H two single bond C H two, इस पे क्या रह गया आपका एक फ्री रेडिकल है। अब इसके कितने मॉलिक्यूल ले लो, जोड़ने के लिए इसके कितने मॉलिक्यूल चाहिए हमें, दो। अब हम इन दोनों को आपस में जोड़ देंगे, क्या कर देंगे, इन दोनों को आपस में जोड़ देंगे। तो जोड़ने पर क्या बनेगा आपका, ठीक है, जोड़ने पर।
कॉम्बिनेशन। तो जोड़ने की अगर हम बात करें तो क्या होगा, इससे आके इसी के, इससे आके दूसरा इसी का लग जाएगा। तो किस तरह से लगेगा देखो, सी सिक्स एच फाइव और ब्रैकेट में क्या है आपका सी एच टू का होल फोर, ब्रैकेट में कितना है सी एच टू का होल फोर, मतलब कि सी एच टू आपके चार बार लिखे हुए, एक दो तीन चार, और बाकी आपके क्या है सी एच टू और single bond C H two वो आपका बाहर है, बाहर क्या आपका C H two single bond. अब आपका ये आ गया फ्री रेडिकल वाला। अब ये कैसे जुड़ेगा, ये आपका क्या हो जाएगा सी एच टू, इस पे फ्री रेडिकल और एक दूसरा भी इसी का होगा उस पे भी फ्री रेडिकल, तो ये क्या बना लेगा आपका सी एच टू बना लेगा, ठीक है। ये आपस में जब दो मिलेंगे इस तरह के तो यहाँ पर, यहाँ पर इनका क्या हो रहा है, यहाँ पर इनका संयोजन हो रहा है, ठीक है, या कॉम्बिनेशन हो रहा है। तो और बाकी ज्यों का त्यों रहेगा, बाकी क्या रहेगा, बाकी आपका एक सी एच टू ये आ जाएगा, उसके बाद आपके ब्रैकेट में आ जाएंगे सी एच टू का होल फोर और सिंगल बॉन्ड सी सिक्स और आपका क्या हो गया एच फाइव। तो इतना ये जो है पूरा आपका बन जाएगा। कब, जब हम क्या करेंगे बाई कॉम्बिनेशन द्वारा टर्मिनेशन, टर्मिनेशन करेंगे या रिएक्शन का समापन करेंगे। जब कब कॉम्बिनेशन द्वारा रिएक्शन का समापन करेंगे तो आपका क्या होगा, जो फ्री रेडिकल, फ्री रेडिकल बना होगा, ठीक है, सेकेंड स्टेप में उसके दो मॉलिक्यूल आपस में क्या हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे, ठीक है, क्या हो जाएंगे, आपस में जुड़ जाएंगे। तो ये रिएक्शन आपको क्या करना है, अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है, क्या करना है, इसको आपको अच्छे से ध्यान रख लेना है, ठीक। या दूसरा आपका क्या हो सकता है, दूसरा आपका हो सकता है बी बाई डिसप्रोपियोनेशन, डिस्पोर्स गलत लिख रहा हूं, क्या होगा आपका बी बाई डिसप्रोपोर्शियोनेशन, डिस्प्रोपोर्शियोनेशन द्वारा, ठीक है, क्या होगा डिस्प्रोपोर्शियोनेशन द्वारा, यानी कि असमान अनुपात द्वारा, ठीक है, क्या होता है आपका असमान अनुपात। तो इसमें क्या होगा, हमने जो पहले लिया था, ठीक है, दूसरी स्टेप में आपका जो फ्री रेडिकल बना था, क्या बना था C six H five single bond, अब ब्रैकेट में क्या है आपका सी एच टू का whole four single bond C H two single bond C H two, और इस पे क्या है आपका एक फ्री रेडिकल है, ठीक है। तो ये किसके द्वारा, किसके माध्यम से हो रहा है चयन का समापन, बाय डिस्प्रोपोर्शियोनेशन, यानी कि असमान अनुपात के नियम के द्वारा, ठीक है।
तो इसमें क्या होगा, इसमें आपका होगा क्या, इसमें आपका ये जो हाइड्रोजन है ये सी एच टू लगा हुआ है, इसको एक हाइड्रोजन हमने क्या कर लिख लिया, यहाँ पर लिख लिया, ठीक है, एक हाइड्रोजन हमने नीचे लिख लिया। अब इसका हमने क्या करना, इसका हमने उसी तरह से क्या करना है, होमोलिटिक क्लीवेज करना है। एक फ्री रेडिकल यहाँ पर आ जाएगा, एक आपका कहाँ पर आ जाएगा, हाइड्रोजन पर आ जाएगा, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में क्या बन जाएगा, आपका बॉन्ड बन जाएगा। तो ये क्या बन जाएगा, C six H five single bond C H two का होल फोर और सिंगल बॉन्ड सी एच टू, और आपका क्या आ जाएगा, सी एच टू, क्या आ जाएगा, single bond C H two और डबल बॉन्ड आपका क्या आ जाएगा, सी एच टू। तो यहाँ से आपका क्या बन गया, एल्कीन बन गया। क्या बन गया आपका, एल्कीन का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है। क्या बन गया आपका, एल्कीन बन गया, ठीक है, C H two double bond C H two. और क्या हो सकता है इसमें, या तो क्या बना सकता है ये, या तो आपका क्या बना सकता है, मेथेन बना सकता है, ठीक है, एल्केन बना सकता है। तो एल्केन किस तरह से बनेगा, एल्केन बनाने के लिए क्या होगा, ये हाइड्रोजन आपका यहाँ से निकल जाएगा, ठीक है, ये वाला जो हाइड्रोजन है वो आपका यहाँ से निकल जाएगा और इसकी जगह पे क्या आ जाएगा आपका सी एच थ्री। वो किस तरह से आएगा, सी सिक्स एच फाइव और ब्रैकेट में आपका सी एच टू का whole four single bond C H two और सिंगल बॉन्ड आपका क्या हो जाएगा, सी एच थ्री। तो ये क्या हो जाएगा आपका एल्केन, क्या हो जाएगा आपका एल्केन, ठीक है। तो ध्यान रखना कि इसमें आपका एल्केन और एल्कीन दोनों का फॉर्मेशन होता है। ये क्या बन रहा है आपका, एल्केन बन रहा है, वो क्या बना था आपका एल्कीन, ठीक है। तो जो दूसरी प्रोसेस है उसमें एल्केन और एल्कीन दोनों का फॉर्मेशन होता है। आपको पहली वाली जो स्टेप थी उसको आपको याद रखना है, ठीक है। वो क्या था आपका कॉम्बिनेशन द्वारा, ठीक है, दोनों आपके जो फ्री रेडिकल हैं उनको आपस में ऐड कर देना है और क्या बन जाएगा आपका रिएक्शन का टर्मिनेशन हो जाएगा या रिएक्शन आपकी बंद हो जाएगी, ठीक। दूसरा क्या था आपका, दूसरा है आपका एनायनिक एडिशन पॉलीमराइजेशन। क्या है आपका एनायनिक, ठीक है, या आयनिक, आयनिक। अब इसमें क्या होगा, आयन बनेंगे, ठीक है। अभी क्या था, फ्री रेडिकल बन रहा था, अब क्या होगा, आयंस का फॉर्मेशन होगा और वही आयंस क्या करेंगे, अगले दूसरे स्पीसीज के आयंस के साथ में ऐड होते जाएंगे, जुड़ते जाएंगे, ठीक है। तब ये जाके कहीं पॉलीमर बनेगा हमारा, ठीक है, ध्यान रखना। तो कह रहा है यह है कैटायनिक तथा एनायनिक योगात्मक, कैसा, कैटायनिक या एनायनिक योगात्मक बहुलीकरण दोनों प्रकार का होता है। या तो आपका कैटायनिक हो सकता है या आपका कैसा हो सकता, हो सकता है एनायनिक, ठीक है, धनायनिक या ऋणायनिक, ठीक, ध्यान रहेगा, धनायनिक या ऋणायनिक दोनों प्रकार का आपका ये पॉलीमराइजेशन हो सकता है। कह रहा है इसमें श्रृंखला वाहक कार्बोनियम आयन या कार्बोएनायन होता है। क्या होता है, कार्बोनियम या आपका क्या होगा, कार्बोएनायन, ठीक है, क्या होगा, कार्बोनियम, ठीक है, जिसको प्लस कहते हैं, और कार्बोएनायन क्या होता है आपका सी माइनस। कार्बन पे या तो प्लस का चार्ज होगा या कार्बन पे क्या होगा, माइनस का चार्ज होगा, ठीक है।
यह क्रिया तीन पदों में पूरी होती है, यह भी आपकी तीन पदों में कंप्लीट होती है। तो सबसे पहला पद क्या है आपका, फिर वही इनिशिएशन पॉइंट, ठीक है, यानी कि आपका क्या है, प्रारंभ या शुरुआत बिंदु, ठीक है, क्या है, प्रारंभ करना या शुरुआत करना। तो सबसे पहले अगर हम बात करें प्रारंभ या शुरुआत की, तो इसमें क्या है आपका बी एफ थ्री, क्या है, B F three plus H two O. जब ये बी एफ थ्री और एच टू ओ आपस में रिएक्ट करेंगे, ठीक है, क्या करेंगे आपके दोनों आपके रिएक्ट करेंगे, ठीक है, तो ये क्या बन जाएगा, ये आपका कुछ इस तरह से बन जाएगा, ठीक है, बोरान ट्राइफ्लोराइड और मोनोहाइड्रेट, क्या हो जाएगा, बोरान ट्राइफ्लोराइड और मोनोहाइड्रेट का ये यहाँ पर आपका फॉर्मेशन कर लेंगे, ठीक है। <clears throat> तो नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास क्या है, ये आपका हो जाएगा आइसोब्यूटाइल, वन टू थ्री फोर, चार कार्बन है तो इसका नाम क्या हो जाएगा, आइसोब्यूटीन हो जाएगा, ठीक है, आइसोब्यूटीन। अब आइसोब्यूटीन और जो हमारे पास बना था क्या था, ठीक है, बोरान ट्राइफ्लोराइड और मोनोहाइड्रेट, ठीक है, boron trifluoride monohydrate, boron trifluoride monohydrate, ये आपस में क्या करेंगे, आपस में रिएक्शन करेंगे, आपस में रिएक्शन करेंगे तो होगा क्या, अब देखो ये ये आपका इक्वल टू का निशान है, ठीक है, तीर का निशान है यहाँ पर। तो ये जो आपका है बी एफ थ्री और एच टू ओ की अगर हम बात करें तो बी एफ थ्री, एक एफ, दूसरा एफ, ये थर्ड एफ और ये आपका ओ एच और इसके साथ में आपका एच प्लस का रहता है, ठीक है, और इस पे कैसा रहता है आपका माइनस का, बी पे माइनस का और एच आपका प्लस का, ये इस कंडीशन में आपका प्रेजेंट रहता है। तो जब ये यहाँ से रिएक्ट करेगा इसके साथ में तो क्या बना लेगा, तो आपका ये बना लेगा, ठीक है, और यहाँ से आपका क्या निकल जाएगा, हाइड्रोजन बाहर निकल जाएगा और ये वाली कंडीशन जो है आपकी वो इस तरह से बन जाएगी, ठीक है, किस तरह से बन जाएगी, बी एक एफ दो एफ तीन एच और ये आपका ओ एच बन जाएगा, ठीक है, एफ एफ एफ, और हाइड्रोजन जो इसके साथ में था एच टू ओ वाला वो एक हाइड्रोजन आपका बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बनेगा क्या, तो बन जाएगा सी एच थ्री और इस कार्बन पे क्या आ जाएगा आपका पार्सली पॉजिटिव, कैसा आ जाएगा, पार्सली पॉजिटिव आ जाएगा, और ये आपका सी एच थ्री और ऊपर भी आपका क्या है सी एच थ्री ग्रुप, इससे ये वाला आपका जाके यहाँ पर लग जाएगा, ठीक है, यहाँ पर आपका ये जाके लग जाएगा। कब लगेगा, ये वाला बॉन्ड टूटेगा, ठीक है, ये वाला बॉन्ड आपका टूटेगा, जिससे कि इस पे कैसा आ जाएगा पार्सली पॉजिटिव आ जाएगा, इस पे कैसा आ जाएगा पार्सली आपका निगेटिव आ जाएगा, ठीक है, पॉजिटिव और निगेटिव। तो इस तरह से यहाँ पर क्या हो जाएंगे, आयन बन जाएंगे, ठीक है, क्या बन जाएंगे आयन। इस ये कैसा आपका एनायन, ये कैसा आपका कैटायन, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों प्रकार के आपको चार्ज आयंस दिखाई दे रहे हैं, ये कैसा आपका एनायनिक पार्ट, ये कैसा आपका कैटायनिक पार्ट, लेकिन एक दूसरे से क्या है, ये लिंक है। तो ये आपकी होगी फर्स्ट स्टेप। सेकेंड स्टेप की अगर हम बात करें तो दूसरा कह रहा है संचरण पथ। क्या है, संचरण पथ या आगे बढ़ना, इसी को कहते हैं प्रोपेगेशन स्टेप, ठीक है। अब क्या करना है, रिएक्शन स्टार्ट हो गई, अब इसको आगे लेके जाना है, तो किस तरह से जाएंगे, तो ये तो आपका सेम वही रहेगा जो कि हमारे पास बना था, ठीक है, एनायनिक पार्ट और कैटायनिक पार्ट। अब हमने क्या करना है, अब हमने क्या करना है, अब इसमें आपका थर्ड सेकेंड स्टेप है संचरण पथ, ठीक है, जिसे कहते हैं प्रोपेगेशन स्टेप, ठीक है। क्या है, प्रोपेगेशन स्टेप। इसमें आपका क्या होगा, जो पहले स्टेप में, ठीक है, जो पहले स्टेप में या इनिशिएशन स्टेप में आपका क्या बना था, जो आपका कैटायन और एनायनिक पार्ट बना था, ठीक है। इस पे अब क्या होगा, कोई भी एक आपका एल्कीन का माथी, एल्कीन का मॉलिक्यूल, ठीक है, कोई भी एल्कीन, ये क्या है वन टू थ्री फोर, तो इसको कहेंगे, इस कंडीशन को कहते हैं आइसो, जो कार्बन से इस तरह लगा होता है और डबल बॉन्ड है तो क्या हो जाएगा ब्यूट प्लस ईन, तो क्या हो जाएगा आइसोब्यूटीन, ठीक है। एन लगा हुआ है तो लगा दो भी एन आइसोब्यूटीन। अब ये क्या करेगा, इससे जाके रिएक्शन करेगा, ठीक है। तो उस रिएक्शन करने से पहले इसको क्या करना होगा, ये वाला बॉन्ड जो है ब्रेक करना होगा, तो एक इलेक्ट्रॉन आपके यहाँ पर आ जाएगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन आपका इस कार्बन पे आ जाएगा, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन आपका इधर आ जाएगा और दूसरा आपका <clears throat> अब इलेक्ट्रॉन की कहानी खत्म भाई, ठीक है। अब क्या करना है, अब हम पढ़ना है आयनिक वाला, ठीक है। तो इस पे मान लो कैसा आ गया प्लस का, इस पे कैसा, इस पे आ गया प्लस का, इस पे कैसा आ गया माइनस का। अभी आपके पास दो चार्ज बन गए, ठीक है, एक कैटायन और दूसरा एनायन। अब ये क्या करेगा, इसका जो एनायनिक पार्ट होगा, ठीक है, ये वाला, ये जाके आपका यहाँ से जुड़ जाएगा, ठीक है, यहाँ से आपका जुड़ जाएगा। और किस तरह से जुड़ेगा देखो, ये आपका क्या है, इसके बाद की कहानी है कुछ इस तरह से। ये आपका C H three, C H three आ गया और C H three, C H three आ गया। कार्बन से क्या लगा हुआ है आपका, अभी क्या लगा हुआ है यहाँ पर बी एफ थ्री और ओ एच माइनस, ठीक। अब ये वाला क्या होगा, जो यहाँ पर आपका कार्बन पे क्या लगा था, एक पे, इस पे क्या आ गया आपका प्लस का चार्ज आ गया, इस पे कैसा आ गया आपका माइनस का चार्ज आ गया। तो इस पे, इस वाले कार्बन पे जो प्लस का चार्ज है ये कहाँ जाएगा, इससे जुड़ जाएगा, ठीक है, सॉरी, इस पे प्लस का और इस पे माइनस का कर लो, ठीक है। तो ये वाला यहाँ इससे जुड़ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, कार्बन से सी एच टू लग गया और ये वाला कार्बन, ठीक है, इससे क्या लगा हुआ है, एक सी एच थ्री, दो सी एच थ्री, दो सी एच थ्री लग गए।
अब क्या ये कार्बन किससे लग गया, ये वाला जो कार्बन था ये किससे लग जाएगा आपका आके B F three O H से, ठीक है। तो इस तरह से इसकी चेन बन जाएगी, ठीक है। C H three, C H three, C H two, C, इस पे एक सी एच थ्री और लग जाएगा, एक सी एच थ्री ये, और ये आपका क्या आ गया B F three O H, ठीक है। तो इस पे अगली जो स्टेप बनेगी उस पर भी आपका माइनस और प्लस का आ जाएगा। इससे एक और नया मॉलिक्यूल आएगा इसी का, वो भी इसी तरह से लिंक हो जाएगा, तो ये चेन बन जाएगी बहुत लंबी सी, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा आपका पॉलीमर। ये स्टेप आपकी कौन सी हो गई, सेकंड स्टेप, ठीक है, जिसमें क्या करा प्रोपिगेशन, यानी कि आगे बढ़ा दिया, ठीक है। थोड़ा सा क्या कर दिया, पहले शुरुआत हुई फिर थोड़ी आगे बढ़ गई। अब क्या करना है, थर्ड स्टेप में इसका क्या होगा, समापन हो जाएगा, ठीक है। जो थर्ड स्टेप है आपके सामने, इसमें हमने क्या करना है, इसका समापन, ठीक है, या टर्मिनेशन पद कहते हैं, ठीक है, टर्मिनेशन पद या समापन। तो इसमें क्या करना है, ये जो आपका सेकंड स्टेप में बना था, ठीक है, सेकंड स्टेप में आपका जो बना हुआ था पॉली मॉलिक्यूल, ठीक है, जिसपे क्या था आपका कैटायनिक और एनायनिक, ठीक है, दोनों पार्ट थे। कार्बन पे क्या था प्लस का चार्ज, और बी पर क्या था बोरान पर आपका माइनस का चार्ज था। अब ये क्या करेंगे, आपस में लिंक हो जाएंगे, ठीक है, आपस में क्या हो जाएंगे, लिंक हो जाएंगे। तो किस तरह से लिंक हो जाएंगे, ये आपका पूरा ज्यों की त्यों यहाँ तक आपका कैसा रहेगा, सेम रहेगा, ठीक है। ये यहाँ तक हमने क्या कर दिया, यहाँ तक आपका कैसा कर दिया, यहाँ तक सेम रहेगा, ठीक है। C H three, C H three, और ये आपका क्या है C H three, C H three, ठीक है, यहाँ तक आ गए, ब्रैकेट आ गया। फिर बाद में क्या है सी एच टू और सी से सी एच थ्री लगा है, ये सी एच थ्री लगा है, एन आ गया, ठीक है। अब क्या करा, इसी का, इसी का दूसरा मॉलिक्यूल हमने लाके इससे और जोड़ दिया, ठीक है। तो वो क्या था आपका, यहाँ पर क्या आपका सी एच टू, और इस कार्बन से क्या लगा हुआ है, एक सी एच थ्री लगा हुआ है आपका, एक क्या लगा हुआ है आपका सी एच थ्री, ठीक है। दो बार आपका क्या लगा हुआ है सी एच थ्री। अब देखो ये जो सी एच थ्री लगा हुआ है और ये वाला जो सी एच थ्री लगा हुआ है, ठीक है, कहानी आपकी यहाँ से चलेगी। अब यहाँ पर क्या होगा आपका, इस पे जो माइनस का, इस, इस वाले सी एच थ्री को अगर हम क्या करें, इस वाले सी एच थ्री को, ये सी एच थ्री जो कहते हैं, इसको अगर हम कुछ इस तरह से लिख दें एच और सी एच टू, ठीक है, एच और सी एच टू, तो यहाँ का क्या होगा, ये वाला जो हाइड्रोजन है वो कुछ इस तरह से प्लस की फॉर्म में निकल जाएगा और इस कार्बन पे कैसा आ जाएगा आपका माइनस का चार्ज, कैसा आ जाएगा माइनस का चार्ज। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड बन जाएगा। अभी इस कार्बन के और इस कार्बन के बीच में ये क्या बन गया आपका डबल बॉन्ड, और सी एच थ्री आपका नीचे लगा रह गया। हाइड्रोजन यहाँ से क्या हो जाएगा, बाहर चला जाएगा, ठीक है। जब यहाँ पर बॉन्ड बनेगा तो ये बॉन्ड भी आप आपस में, ये बॉन्ड भी खुद से टूट जाएगा, और ये जो हाइड्रोजन आपका बाहर निकला था, ठीक है, प्लस का, ये कहाँ चला जाएगा, इसके माइनस के साथ में चला जाएगा, और दोबारा से क्या बना लेगा, B F three H two, क्या बना लेगा, B F three H two. और यहाँ पर इस तरह से ये आपका एक मॉलिक्यूल बन जाएगा, ठीक है, क्या बन जाएगा आपका एक मॉलिक्यूल बन जाएगा, और रिएक्शन कैसी हो जाएगी आपकी, यहाँ पर एंड हो जाएगी, ठीक है, समाप्त हो जाएगी, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका, समाप्त हो जाएगी। इनिशिएशन या टर्मिनल टर्मिनेशन पॉइंट इसको हम कहते हैं, ठीक है, जिसमें रिएक्शन का समापन होता है। तो ये हमने पढ़े थे, ठीक है।
तो आज केवल हमने इतना ही पढ़ा था, ठीक। नेक्स्ट वीडियो हम बात करेंगे जो आपका दूसरा पॉइंट रह गया, ठीक है, क्या रह गया, सेकंड पॉइंट की हम बात करेंगे, ठीक। ये तो था आपका योगात्मक बहुलीकरण, ठीक है, क्या था आपका योगात्मक बहुलीकरण, ठीक। चलिए बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you. और वीडियो को शेयर कर दें, लाइक कर दें।